आपके घर में तुलसी का पौधा आपके घर में खुशियां आने के पहले कुछ शुभ संकेत देता है। कैसे, आइए जानते हैं आज इन्हीं बातों को विस्तार से। देखिए, वास्तुशास्त्र में जीवन में जो नकारात्मक चीजें हैं ना, उसको हटाने के लिए तुलसी का पौधा लगाने की सलाह दी जाती है। और तुलसी का पौधा लगाने का भी सही दिशा है, जैसे कि सर्वोत्तम दिशा पूरब दिशा है, पूरब उत्तर दिशा है, क्योंकि सूर्य उदय होने की दिशा है और इस दिशा के स्वामी देवता इंद्र हैं। अब दूसरी तरफ अगर हम वास्तु की माने तो तुलसी घर में सुख समृद्धि को बढ़ाने वाला पौधा है। अगर आपके घर में वास्तु दोष है तो तुलसी, अगर आप तुलसी का बगीचा, कहने का मतलब आठ दस पौधे लगा दें, गमले में लगा दें, आप देखिएगा आपका वास्तु दोष समाप्त, घर में जो परेशानी है वो खत्म हो जाती है। Good and bad sign from tulsi. तो ऐसे में देखिए आपकी उन्नति का मार्ग भी खोलता है तुलसी। वास्तु कहता है घर में कुछ चीजें रखने से नकारात्मक ऊर्जा कम हो जाती है, इसीलिए पेड़ पौधों को कहाँ रखना चाहिए इसका बहुत ध्यान दिया जाता है। कई पौधे हैं जो घर के वास्तु को समाप्त कर देता है और इन्हीं पौधों में तुलसी का नाम आता है। तो तुलसी का सही दिशा जहाँ से वो आपके जीवन में शुभता को बढ़ाएगा, सबसे पहले ये जाने। देखिए, जैसे कि तुलसी का पौधा है उसको हमेशा ही घर आंगन में छत पर आप लगा सकते हैं, लेकिन भूल कर भी दक्षिण दिशा में तुलसी मत लगाइए। घर के दक्षिण दिशा में लगा हुआ तुलसी का पौधा फायदे के जगह नुकसान देने लगता है। तो जिस तरह की हमारे धर्म में बरगद का, पीपल का पौधा हिंदू धर्म में पवित्र माना जाता है, और भूल कर भी इन पेड़ों को घर के अंदर नहीं लगाना चाहिए। इन पेड़ों का छाया भी घर पर नहीं करना पड़ना चाहिए, ये भी अच्छा नहीं माना जाता। लेकिन जो तुलसी का पौधा है, ये तुलसी का पौधा जीवन में खुशियों को बढ़ाता है। ऊंचे पौधे को घर के दक्षिण पश्चिम दिशा में लगा सकते हैं, लेकिन छोटे जो पौधे होते हैं ना, उनको हमेशा ही पूरब या उत्तर दिशा में लगाना चाहिए, अच्छे फल देते हैं। अब जैसे दूध वाले पौधे होते हैं, जिस पौधे पौधे के पत्ते तने तोड़ने से दूध निकलते हैं, घर आंगन में भूल कर भी ना लगाएं, नहीं तो घर के रहने वाले लोगों के स्वास्थ्य पर इसका असर पड़ता है। और जो लताओं वाले पौधे होते हैं, जिसकी लताएं बढ़ती रहती है, उसको आप घर के मेन जो मुख्य दरवाज़ा है, जो बालकनी है, उन जगह लगा सकते हैं, लेकिन हमेशा ही लताओं को ऊपर चढ़ती हुई आपको व्यवस्था करना चाहिए। बांध बांध कर ऊपर आप चढ़ाएं तो अच्छा है, नीचे जाएगा तो फिर आपके जीवन में मुश्किलें आएगी, धन खर्चा बढ़ाएगा।
तो आज हम चूंकि तुलसी की बात कर रहे हैं, अब जो तुलसी का पौधा है सबसे खास है और कुछ ऐसे संकेत देते हैं जो आपके जीवन में खुशियों को बढ़ाते हैं, और अगर कुछ बुरा होने वाला होता है तो उसके पहले भी तुलसी का पौधा संकेत देता है। तो तुलसी का पौधा जब आप घर में लगाते हैं तो पूजा पाठ भी करते होंगे, जल अर्पित करते होंगे, शाम में दिया जलाते होंगे, लेकिन गलत दिशा में फिर लगा देते हैं तो घर में निगेटिव एनर्जी बढ़ जाती है। तो तुलसी के पौधे से कुछ मान्यताएं हैं। देखिए, बुरी आत्मा यानी नकारात्मक ऊर्जा आपके घर में प्रवेश नहीं करती अगर आपके घर में तुलसी का पौधा है तो। और घर के बाहर तुलसी का पौधा लगाने से हमेशा ही घर में खुशियां भरी रहती है। अगर आपके घर में खुद ब खुद तुलसी का पौधा उगाए तो इसका मतलब है लक्ष्मी आपके घर प्रवेश कर चुकी हैं। जो पौधा घर के लिए शुभ होता है वो वास्तु दोष को भी दूर करता है, ऐसा माना गया है। हमेशा उत्तर पूरब दिशा में रखें। जब तुलसी सूख जाए तो उसको तुरंत हटाइए। तुलसी का जो तुलसी को आपको फेंक देना है, जल में प्रवाहित कर देना है, मिट्टी में दबा देना है, पवित्र जगह हटाइएगा। तो जब आप उसको हटाते हैं तो तुलसी की लकड़ी थोड़ी सी तोड़ कर रख लीजिए, थोड़ी सी, और इसको कार्तिक के महीने में जब आप दिया जलाएंगे पूजा पाठ में, तब थोड़ी सी लकड़ी दीपक में जो आप धागे की बाती देते हैं, लाल धागे की बाती, वहाँ पर रख कर जलाइएगा, लक्ष्मी स्थिर हो जाती है। तो हिंदू धर्म में ये भी माना गया है, अगर आपके घर के तुलसी के पौधे के पास दुर्वा घास उगाए, बहुत शुभ माना जाता है। माना जाता है कि आपके घर में जल्द ही किसी व्यक्ति का जॉब लगेगा या व्यवसाय में बड़ा तरक्की होगा, उनकी बुद्धि से सफलता प्राप्त होगा। लेकिन याद रखिए, दुर्वा घास का पौधा जो होता है वो छत पर नहीं होना चाहिए। अगर छत पर लगा तुलसी है पौधा और वहाँ हो जाता है तो उसको आप नीचे ले आइए, क्योंकि छत पर दुर्वा घास रहने से राहु एक्टिव हो जाएगा। इसको आप तुरंत हटाने की व्यवस्था करें। लेकिन घर आंगन में अगर तुलसी के पास अपने आप उग जाए तो ये बहुत अच्छा साइन माना जाता है। तो तुलसी के पौधे को माँ लक्ष्मी का वास माना गया है और तुलसी के पास शालिग्राम भगवान को जरूर रखना चाहिए। तुलसी हिंदू धर्म में वैसे बहुत सारे शुभ कार्यों में इसका प्रयोग किया जाता है और माँ लक्ष्मी का स्वरूप भी माना जाता है तुलसी के पौधे को। जिस घर में तुलसी का पौधा होता है वहाँ पर दैवीय कृपा बनी रहती है, वैकुंठ लोक की प्राप्ति होती है, क्योंकि तुलसी माँ को उद्धार करने वाला माना गया है। इंसानों का उद्धार करने के लिए पृथ्वी पर भेजा गया है तुलसी को। बहुत सारे गुण होते हैं, घर में लगाने से हमेशा पॉजिटिव एनर्जी आता है और कुछ नियमों का पालन भी आपको करना है, इनका देखभाल करना है। ज़्यादा जल नहीं देना चाहिए तुलसी में, वरना तुलसी खराब हो जाएगी। अब तुलसी का बहुत पौधा बहुत जल्दी बहुत जल्दी सोचने लगता है, घर परिवार पर विपत्तियां आ सकती है, यानी कि इसके पास बहुत ज़्यादा एक्टिव होता है तुलसी का पौधा। तो तुलसी के पौधे के कुछ नियम होते हैं, जैसे कि तुलसी के पौधे को भूल कर भी रविवार, एकादशी, सूर्य ग्रहण, चंद्र ग्रहण के दिन ना छुएं।
सूर्यास्त के बाद तुलसी के पत्ते बिल्कुल भी ना तोड़ें। तुलसी के नीचे हर रोज शाम के समय एक दिया जरूर जलाएं। अगर किसी कारण से तुलसी का पौधा सूख जाए तो फेंकिए मत, बल्कि उनका जल प्रवाह कर दीजिए या मिट्टी में दबा दीजिए और तुलसी माँ से माफ़ी मांगे, तुरंत नया पौधा लाकर लगा दें। घर में सूखे हुए तुलसी का पौधा भूल कर भी ना रखें, वरना परेशानी आएगी। और अगर घर में बार बार तुलसी का पौधा सूख रहा है तो अपने घर में जो वास्तु पूजा है करवाइए, सत्यनारायण कथा करवाइए ताकि शांति हो सके, क्योंकि आपके ऊपर आने वाली मुसीबत को तुलसी अपने ऊपर ले लेती है। भूल कर भी गणेश जी को और भगवान शिव को तुलसी का पत्ता अर्पित मत कीजिएगा। माना जाता है तुलसी का पौधा ऐसा पौधा है जो पहले ही बता देता है आपके घर परिवार पर मुसीबत आएगा या फिर आपके घर में खुशियां आएंगी। अगर कोई ग्रह आपको शुभ फल दे रहा है तो तुलसी का पौधा उत्तरोत्तर बढ़ता है, यानी उत्तर दिशा की ओर पौधे के टहनी पुष्प सब आगे बढ़ते जाएंगे। लेकिन बुध के प्रभाव से पौधे में फल फूल लगते हैं, यानी बुध अच्छा होगा तो फलने फूलने लगेगा पौधा। तुलसी का गमला रसोई के पास रखिएगा तो पारिवारिक कलह समाप्त हो जाते हैं। पूरब दिशा की खिड़की के पास रखिएगा तो आपके बच्चे जिद्दी अगर हैं तो वो जिद करना छोड़ देते हैं। घर की कोई संतान अगर अपनी मर्यादा से बाहर है, नियंत्रण में नहीं है, मन का करता है, तो तुलसी जो है पूरब दिशा में रखा हुआ तुलसी के पौधे में से तीन पत्ते हर रोज किसी न किसी रूप में अपने बच्चों को खिलाएं, उनका व्यवहार बढ़िया हो जाएगा। अगर कन्या के विवाह में विलंब हो रहा हो तो अग्निकोण में तुलसी के पौधे को रखें और कन्या को बोलें कि प्रदक्षिणा करें, रोज जल अर्पित करें, सारी बाधाएं दूर हो जाएगी। अगर कारोबार ठीक ना चले तो दक्षिण पश्चिम में रखे तुलसी के गमले पर हर शुक्रवार के दिन कच्चा दूध जल में डालकर थोड़ी सी मीठी वस्तु डालकर आप भोग लगाएं। नौकरी में उच्चाधिकारी की वजह से परेशानी हो तो आप तुलसी के सोलह बीज सफ़ेद कपड़े में बांधकर आपके ऑफिस में जो भी गमले हैं, मिट्टी है, वहाँ पर सोमवार के दिन दबा दें, मान सम्मान बढ़ेगा। और नित्य पंचामृत बनाकर शालिग्राम जी का अभिषेक करें तो घर का वास्तु दोष समाप्त हो जाता है। फिलहाल आपसे विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे तो लाइक कर सब्सक्राइब करें। हर हर महादेव, धन्यवाद।